हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो आइए एक बार फिर से मैं राजेश यादव लेकर हाजिर हूँ आप सभी लोगों के लिए इंग्लिश की एक और बेहतरीन क्लास इंग्लिश टेस्ट के साथ। तो आज हम ग्रामर के टेस्ट के लिए बढ़ेंगे और जैसा कि मैंने कल आप लोग को बताया था कि हम बात करेंगे टेंस, एक्टिव पैसिव, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट की कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। और आज देखते हैं कि किसकी कितनी तैयारी है, ये हम जांचेंगे, परखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो बिना समय गवाए, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की ये क्लास। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं इंग्लिश टेस्ट है आज, और टेस्ट के पांच क्वेश्चन हम आपको सबसे पहले देंगे। बारी बारी से एक एक क्वेश्चन को आप देखते चलिए। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, राम अयोध्या के राजा थे। इसका ट्रांसलेशन आप मुझे बताइए। राम अयोध्या के राजा थे, अब इसका ट्रांसलेशन क्या होना चाहिए? फटाफट जितने लोग लाइव क्लास में जुड़े हैं, टेस्ट दे रहे हैं, इसका आंसर दीजिए कि राम अयोध्या के राजा थे, इसका क्या आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, फिर उसके बाद दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन है हमारा, हु वाज टीचिंग अस, इसका पैसिव वॉइस बताना है जी। हु वाज टीचिंग अस, तो देखते हैं आंसर कितने लोगों का आता है। पूरे दस क्वेश्चन दिए गए हैं। दस क्वेश्चन में आपको बारी बारी से सभी क्वेश्चंस के आंसर बताने हैं और लास्ट में आपने कितना सही किया ये भी आपको बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, कितने आंसर सही हुए। मैं कमेंट में आपको ज़रूर बताता रहूँगा, मैं भी आपका देखूँगा कितने आंसर आपने लाए हैं। पहला है राम अयोध्या के राजा थे। दूसरा who was teaching us. Third भी पैसिव वॉइस है और पैसिव वॉइस हमारा कर रहा है did you obey the rules, इसका भी पैसिव वॉइस बताना है। Did you obey the rules, passive voice इसका भी बताइएगा। तीन क्वेश्चन अभी आपके स्क्रीन पर आपके सामने दिख रहे हैं। पहला कह रहा है राम अयोध्या के राजा थे। दूसरा है हु वाज टीचिंग अस, इसका भी पैसिव वॉइस बताइए। और थर्ड कह रहा है did you obey the rules, इसका भी पैसिव वॉइस। तो इन तीनों क्वेश्चंस के पैसिव वॉइस आंसर मुझे बताइए। दो पैसिव वॉइस और एक ट्रांसलेशन है, और आंसर देते चलिएगा। ठीक है जी, आंसर आप देते चलिएगा। और थर्ड हमारा did you obey the rules, इसका पैसिव वॉइस हो गया। आइए बढ़ते हैं अब फोर नंबर की तरफ। She says to me, she says to me you will come to my home, है ना जी। फोर नंबर कह रहा है she says to me You will come my home. ये क्वेश्चन आपके सामने है, अब आंसर दीजिएगा। ओके, ये क्वेश्चन चार हैं, इसके आंसर आप मुझे देते चलिएगा। फर्स्ट, राम अयोध्या के राजा थे। Second, who was teaching us. Third, did you obey the rules. और फोर है, she says to me you will come my home. ठीक है जी, आइए बढ़ते हैं फाइव नंबर की तरफ। फाइव नंबर का रहा है, पिताजी पिताजी सुबह से व्यायाम कर रहे हैं। ठीक है, ये पांच क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर एक साथ दिखाई दे रहे हैं। अब बारी बारी से आराम से इन सभी क्वेश्चंस के आंसर दीजिएगा। पिताजी सुबह से व्यायाम कर रहे हैं। अब व्यायाम करना का I hope कि आपको स्पेलिंग पता है, नहीं है तो हम आपका हेल्प कर देते हैं, एक्सरसाइज हो जाएगा जी। ओके, एक्सरसाइज। तो दो पैसिव वॉइस हैं, दो ट्रांसलेशन है और एक डायरेक्ट और इनडायरेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है। She says to me, question को ध्यान से पढ़िएगा, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ के ही आंसर दीजिएगा। शी सेज टू मी, ठीक है। उसके बाद हमारा क्या कर रहा है, you will come my home. First हमारा राम अयोध्या के राजा थे। Second, who was teaching us, passive voice. Third, did you obey the rules, passive voice. Four, she says to me, comma inverted comma में, you will come my home. और नेक्स्ट है, पिताजी सुबह से व्यायाम कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो पांच क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं और इन सभी के आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अब आप बताइए। फिर हम बढ़ेंगे next question, question number six की तरफ, और बारी बारी से हम आपको six seven eight nine ten सभी क्वेश्चंस को बताएंगे, तो आंसर भी देते चलिए। अब सिक्स क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, am I cooking food, passive voice. Six number हमारा कर रहा है पैसिव वॉइस है और एम आई कुकिंग फूड, ये क्वेश्चन है जी। Am I cooking food, helping verb पहले है, वर्ब में I N G है और इसका पैसिव वॉइस बनाना है। तो पहले तो आप टेंस समझिए कौन सा टेंस है, is are am plus verb में I N G, tense कौन सा है, और जब पैसिव वॉइस बनाते हैं तो इसमें हेल्पिंग वर्ब क्या क्या चीज़ें लगाई जाती हैं। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। ये भी आपका पैसिव वॉइस है।
क्वेश्चन कर रहा है who taught you grammar. भाई बार बार ये एग्जाम में पूछा जाता है who taught you English या who taught you grammar. या तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म देके पूछेगा या तो फर्स्ट फॉर्म में अगर देगा तो देते, आ, देता है who teaches you English या who teaches you grammar, इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा। तो देखते हैं इसका आंसर कितने लोग दे पाते हैं। Who taught you grammar या who teaches you English, इस तरह से क्वेश्चन रहेगा। तो अगर आपको लगता है कि सर हम जवाब दोनों का दे सकते हैं तो दोनों का दीजिए। टॉट की जगह एक बार आप टीचेस भी समझ के आप आंसर दीजिए, who teaches you grammar. यहाँ पर आपके सामने who taught दिया है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, तो इसका पैसिव वॉइस आप बताइएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट। और एट क्या कर रहा है, क्या तुम पत्र नहीं लिखते हो, क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन है क्या तुम पत्र नहीं लिखते हो, ठीक है जी, ये हमारा क्वेश्चन है। इसका जो, इसका भी आप जवाब दे सकते हैं, क्या तुम पत्र नहीं लिखते हो, ये क्वेश्चन नंबर एट है। और ऐसे ही हम बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। नाइन हमारा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है और क्वेश्चन कर रहा है they said to him. Okay जी, यहाँ पर हमारा they said to him रहेगा, they said to him comma inverted comma I shall not do your work tomorrow. They said to him comma inverted comma में I shall not do your work tomorrow. ये क्वेश्चन नंबर नाइन है और क्वेश्चन नंबर टेन आपके स्क्रीन पर ये रहा। न्यूटन के पास एक कुत्ता था। भाई इस पैसेज को आप पूरा एक बार जरूर रिवाइज कर लीजिएगा। हो सकता है अगर आपके स्कूल में हाफ ईयरली एग्जाम हो या प्री बोर्ड हो या बोर्ड एग्जाम हो तो कहीं ना कहीं इस बार इस पैसेज के ट्रांसलेशन से आपका सामना जरूर होने वाला है। या तो हाफ ईयरली एग्जाम में हो जाए या प्री बोर्ड के एग्जाम में या फिर फाइनल बोर्ड के एग्जाम में इस पैसेज का जो ट्रांसलेशन है ना जी, न्यूटन के पास एक कुत्ता था, उसका नाम डायमंड था, वह बहुत वफादार था। ये क्वेश्चन, ये पैसेज बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको ज़रूर जो है पूरा देख लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि नहीं सर एक बार आप करा दीजिए तो कमेंट करके मुझे बताइएगा कि सर इस पैसेज को एक बार आप कराइए, तो हम आपको अलग से इसकी क्लास लेकर ज़रूर बता देंगे। फिलहाल अभी तो आपको मुझे इस six seven eight nine ten questions का आंसर बताना है और टेस्ट में कितना नंबर आप लाए ये भी मुझे आपको बताना है कि आप कितना लाए हो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स करा है एम आई कुकिंग फूड, इसका पैसिव वॉइस बनाना है।
और सेवन करा है who taught you grammar, ये इंपॉर्टेंट है जी। Who taught you grammar her bar exam में पूछा जाता है, कभी टॉट करके पूछेगा, कभी टीचर्स करके पूछेगा, और पैसिव वॉइस में ही आपको पूछेगा, तो इसका भी आंसर देते चलिएगा। और नेक्स्ट करा है क्या तुम पत्र नहीं लिखते हो, क्या तुम पत्र नहीं लिखते हो, एक ये है। और नेक्स्ट नाइन नंबर करा है they said to him comma inverted comma में I shall not do your work tomorrow full stop inverted comma close. और लास्ट न्यूटन के पास एक कुत्ता था। ये वन से लेके टेन क्वेश्चन है। अब I hope कि आप सभी लोग जो है टेन क्वेश्चंस में कितना सही कर पाते हो ये मुझे विथ ऑनेस्टली बताने का प्रयास करेंगे। और आंसर आपके क्या आ रहा है मैं वो लगातार कमेंट में आपके देख रहा हूँ, मैं उसका जवाब भी आपको देता चल रहा हूँ, तो उसको आप देखते चलिए। और क्या आंसर सही आ रहा है क्या गलत है वो चीज़ें भी जो है आपके सामने स्पष्ट है। ठीक है दोस्तों। और आंसर जो है आप मेरे द्वारा भेजे गए कमेंट से, मेरे द्वारा आंसर जो भेजा जा रहा है आप उससे अपने आंसर को मैच कीजिएगा और लास्ट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपने नंबर कितना पाया है। ठीक है। और आंसर भी मैं आप लोग को लगातार सेंड कर रहा हूँ एक एक लाइन के नंबरिंग के साथ, तो आंसर भी आप मैच करते चलिएगा। और नेक्स्ट अगर आपको और भी कुछ अगर इंग्लिश से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस अगर चाहिए, आपको लगे कि सर ये चीज़ें नहीं समझ में आ रही है, आप पूछिए, हम आपको ज़रूर जो है उसे सॉर्ट आउट करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो I hope कि आप लोग को मज़ा आ रहा होगा टेस्ट देकर। तो फटाफट आंसर दीजिए और कितना नंबर आप पाए हैं अब आप मुझे बताइए, ज़्यादा समय आपके पास है नहीं, एक क्वेश्चन एक मिनट का है, तो भाई अगर देखा जाए तो टेन मिनट्स का ही ये टेस्ट था, लेकिन आपने ज़्यादा समय ले लिया, तो ज़्यादा समय यार लेना बेकार है। आराम से आप मुझे इसका आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी देते चलिएगा। ठीक है जी। तो आज के लिए तो बस इतना ही, और नेक्स्ट हम लोग जब भी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तो मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस के साथ, सेंट्रल आइडिया के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के सेशन को, आज के इस क्लास को इसी पर करते हैं एंड। मिलते हैं कल। तो thanks for watching, good night, जय हिंद, जय भारत।